हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज स्पेसिफिक वीडियो बनाने का रीज़न है कि आपका डेट शीट आ चुका है। हालांकि काफ़ी टाइम पहले आ चुका था डेट शीट, दो तीन दिन पहले, लेकिन आज मुझे टाइम मिला, मैंने आपके लिए वीडियो बनाया। काफ़ी बच्चों के पॉइंट्स थे कि सर हमारे रिजल्ट नहीं आया, सर हमारा एडमिशन नहीं हुआ। लेकिन आप देख लो, du का कहना है, आप ध्यान से देखिए डेट शीट के अकॉर्डिंग du इंडिकेट क्या करना चाहता है कि भैया आप रिजल्ट का वेट मत करिए, रिजल्ट आ जाएगा, आप प्रमोट हो जाओगे, आप अपना एडमिशन की चिंता मत करिए, एडमिशन हम कभी भी ले लेंगे। हमने आपको पहले डेट शीट दे दिया, इसके हिसाब से तैयारी रखें, एग्जाम उसी तय डेट पे होगा, चाहे एडमिशन आपका दस दिन पहले क्यों ना हो। तो सर डेट शीट देखने का क्या तरीका है आपका, सिंपल सा एक है एग्जाम डॉट डी यू या डी यू एग्जाम गूगल पे सर्च करेंगे तो एक इस तरीके से वेबसाइट आ जाएगा आपके पास। इसके अंदर आपका होम पेज कुछ इस तरीके से रहेगा, ठीक है। ये पूरा du का ऑफिशियल साइट है जो मैं बता रहा हूँ। और डेट शीट पे जाएंगे तो डेट शीट पे सबसे पहले फर्स्ट नंबर पे ही दिख रहा है मुझे। सर फर्स्ट नंबर पे हमें जो डेट शीट दिख रहा है इसमें से हम चेक करते हैं फटाफट से। देखिए बीए का तो नहीं देखना, बीकॉम ऑनर्स का भी आ चुका है और बीकॉम program के अंदर आपका कौन कौन सा आ चुका है सर, यहाँ पे ncweb और रेगुलर दो का दिया है। नॉन और sol वाले बच्चे ज़्यादा खुश ना हो, उनका भी यही डेट शीट रहेगा आगे आठ दस दिन पीछे। चलिए देख लेते हैं सर कब से एग्जाम स्टार्ट है, चेक कर लेते हैं। तो आप देखेंगे कि डेट शीट जो है आपका क्या कहता है इसके अंदर। सर इसके अंदर इन्होंने बोला है, आप देखेंगे ध्यान से तो डेट शीट बीकॉम चॉइस जो भी है सेमेस्टर वगैरह दे रखा है दोनों के लिए है। सेमेस्टर आपका यहाँ पे है, पहला आपका एग्जाम है फिफ्थ, ये किस किस का आया सर, ये आया है हमारा सेमेस्टर। बेसिकली देखा जाए तो बैक वालों का तो सेमेस्टर वन होगा, लेकिन जो नए बच्चे हैं जिन्होंने अभी एडमिशन नहीं लिया है, मैं पहले क्लियर कर दूं उनके लिए ये डेट शीट नहीं है, ये सिर्फ सेमेस्टर तीन और पाँच वालों के लिए है। सर सेमेस्टर वन का भी इसमें पेपर दे रखा है, तो वन जिनका बैक आया होगा उनके लिए है। क्लियर? तो देखिए सबसे पहले तीस नवंबर से एग्जाम स्टार्ट है आपका, और तीस नवंबर के बाद फिर दिसंबर में भी है। अगर मैं सेमेस्टर फाइव की बात करूं तीस नवंबर से स्टार्ट है, और सेमेस्टर थ्री की बात कर लें हम, अगर सेमेस्टर थ्री का इक्कीस दिसंबर से स्टार्ट है, तो थोड़ी सी सेमेस्टर थ्री वालों के लिए है। और इनकम टैक्स का देखिए छब्बीस दिसंबर को एग्जाम जा रहा है, तो हमें काफ़ी टाइम मिल गया है इसके अंदर देखा जाए तो। तो मैं सारा पढ़ने से अच्छा है आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे ये पीडीएफ डाल दूंगा, जिसको देखना है वो देख सकते हैं। मैं डाउनलोड कर लेता हूँ और मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। दूसरी बात सर, क्या ऑनर्स का भी आ गया? डेफिनेटली ऑनर्स का भी आ गया है।
ये रहा ऑनर्स का डेट शीट। ऑनर्स का भी 30 नवंबर से स्टार्ट है। और ये ऑनर्स किसका है सर? ये ऑनर्स क्या रेगुलर का है, क्योंकि ncweb में नहीं होता ऑनर्स, सिर्फ रेगुलर कॉलेज में होता है। अगेन इसमें भी फर्स्ट सेमेस्टर है तो मैं बोलूँगा फर्स्ट सेमेस्टर बैक वालों का है, 30 नवंबर से है। और ऑनर्स थर्ड सेमेस्टर की बात करें तो 20 दिसंबर से है। लगभग लगभग सेम डेट शीट रखा गया है। और हम बात करते हैं इनकम टैक्स का तो 28 दिसंबर का, जो कि मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, कोर सब्जेक्ट है। तो होपफुली आप लोग मेरे हिसाब से आप भी समझदार हैं, इसको भी मैं डाल देता हूँ टेलीग्राम पे। तो मेरा बस ये बताने का पर्पस ये था कि सर एग्ज़ाम आने वाले हैं, डेट शीट भी आ चुका है, टेंटेटिव ही कंफर्म हो जाता है, आप लोगों ने देख रखा है पहले से ही, तैयारी स्टार्ट कर दीजिए exam. Don't wait for result, don't wait for आप एडमिशन, आप स्टार्ट कर दीजिए। जैसे कि मैं इनकम टैक्स की क्लासेस तो स्टार्ट कर चुका हूँ सेमेस्टर तीन वालों के लिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल है। यूट्यूब पे भी मैं सारी की सारी वीडियो डाल ही रहा हूँ लगातार। फाइनेंशियल मैनेजमेंट की भी हो चुकी है स्टार्ट, मैनेजमेंट अकाउंटिंग की भी हो चुकी है। मैं तो देखो अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूँ स्टार्टिंग से आपको बताने की। लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, यूट्यूब पे फ्री कैसे आ रही है वो सारी चीज़ें भी आपको पता है क्लासेस। लेकिन आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबल होके आप पढ़ाई स्टार्ट कर दें। अगली वीडियो मैं लेके आऊँगा कि कौन से बुक आपको कौन से राइटर का लेना चाहिए, कहाँ कहाँ से पढ़ना चाहिए। थैंक यू सो मच, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, होपफुली आपको इससे हेल्प मिलेगी।